जोहार संगी साथी, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bound to education में। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज का ये वीडियो jssc lab assistant के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत अधिक महत्वपूर्ण होने वाला है। आज के इस वीडियो में jssc lab assistant paper 1 jharkhand gk से संबंधित क्वेश्चंस को देखेंगे और जानेंगे कि आपके आने वाले परीक्षा में झारखंड जीके में किस प्रकार के सवाल पूछे जाएंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन को इंक्लूड किए गए हैं सभी किसी ना किसी परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हैं, इसीलिए आज के इस वीडियो के सभी प्रश्न बहुत अधिक इंपॉर्टेंट हो जाते हैं और इसीलिए आज के इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर से देखिएगा। मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस को आज के इस वीडियो में इंक्लूड किए गए हैं और पेपर 1 में आपके इसी प्रकार के क्वेश्चन बनने वाले हैं। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दें और अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसे जरूर लाइक कर दें। दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट रेगुलरली वीडियो वॉच करते हैं लेकिन ना तो वीडियो को लाइक करते हैं और ना तो, ना तो अभी तक सब्सक्राइब किए हुए हैं। तो इसीलिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे, इससे हमें भी थोड़ा सा पता चलता है कि हमारा जो वीडियो है वो आपके लिए थोड़ा सा मददगार हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, ठीक है। इसलिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों, आज के पहले प्रश्न पर आते हैं। देखिए दोस्तों, आज का पहला प्रश्न है, पहला नागवंशी राजा कौन था? आपको बताना है पहला नागवंशी राजा कौन था। बहुत सारे परीक्षाओं में पूछा गया प्रश्न है और बहुत अधिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको 5 सेकंड का टाइम भी मिलेगा, आपको स्वयं से अपना उत्तर कॉपी में लिखना होगा या फिर आप मन में दोहरा कर भी अपना प्रैक्टिस कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, पहला नागवंशी राजा कौन था ये आपको बताना है। फनी मुकुट राय, मणि मुकुट राय, देव मुकुट राय या फिर रवि मुकुट राय। चलिए क्वेश्चन नंबर 1 का करेक्ट आंसर आप सभी देने का प्रयास करेंगे। दोस्तों, पहला नागवंशी राजा फणी मुकुट राय था। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है और बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीट किया जा चुका है। इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके परीक्षा में बनेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए दोस्तों, झारखंड का अक्षांशीय विस्तार क्या है ये आपको बताना है। ये भी बहुत अधिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा रिपीट किया गया है। 20 डिग्री 50 मिनट या फिर 20 डिग्री 50 मिनट से लेकर के 23 डिग्री 51 मिनट उत्तरी अक्षांश में, 21 डिग्री 52 मिनट से लेकर के 24 डिग्री 53 मिनट उत्तरी अक्षांश में, 21 डिग्री 58 मिनट से लेकर के 25 डिग्री 19 मिनट उत्तरी अक्षांश में या फिर 21 डिग्री 70 मिनट से लेकर के 25 डिग्री 20 मिनट उत्तरी अक्षांश में। चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आप सभी देने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन नंबर 2, दोस्तों झारखंड का अक्षांशीय विस्तार याद रखेंगे 21 डिग्री अंठावन मिनट से लेकर के 25 डिग्री 19 मिनट, ये झारखंड का अक्षांशीय विस्तार होता है। वहीं अगर बात करें पूर्वी देशांतर की तो इसे भी याद रखेंगे। पूर्वी देशांतर जो होता है 83 तिरासी डिग्री उन्नीस मिनट से लेकर के आपका सतासी डिग्री संतावन मिनट तक होता है। तो इसे भी याद रखेंगे, ये पूर्वी देशांतर हो गया। और अगर उत्तरी अक्षांश पूछा जाता है तो इक्कीस डिग्री अंठावन मिनट से लेकर के पच्चीस डिग्री उन्नीस मिनट। और देशांतर को भी याद रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पूर्वी देशांतर या फिर उत्तरी अक्षांश कोई भी क्वेश्चन आपके आने वाली परीक्षा में पूछा जा सकता है। देखिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें, पंचायती, माफ कीजिएगा, पंचायत समिति का सर्वप्रमुख अधिकारी कौन होता है? अध्यक्ष, प्रमुख, प्रधान या फिर कमिश्नर। चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आप सभी अपने कॉपी में नोट करेंगे। तो पंचायत समिति के जो सर्वप्रमुख अधिकारी होते हैं उनको प्रमुख कहा जाता है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए दोस्तों, 1914 ईस्वी में झारखंड में कौन सा आंदोलन हुआ था? ये भी बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है। टाना भगत आंदोलन, असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन या फिर उलगुलान आंदोलन। चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आप सभी देने का प्रयास करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर, 1914 में झारखंड में कौन सा आंदोलन हुआ है ये आपको बताना है। तो याद रखेंगे दोस्तों, झारखंड में 1914 में कौन सा आंदोलन हुआ था? टाना भगत आंदोलन हुआ था। ये भी बहुत अधिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा गया है, ठीक है। यहाँ पे और एक क्वेश्चन बनता है कि किनके नेतृत्व में ये प्रारंभ किया गया था, तो इनका नाम याद रखें जात्रा भगत, ठीक है, जात्रा भगत, जात्रा भगत, इनके नेतृत्व में टाना भगत आंदोलन शुरू किया गया था, तो इसको भी याद रखेंगे। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। 1914 में टाना भगत आंदोलन हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में मिट्टी के कितने प्रकार पाए जाते हैं? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चार प्रकार, पांच प्रकार, छह प्रकार या फिर सात प्रकार। चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आप सभी देंगे, झारखंड में मिट्टी के कितने प्रकार पाए जाते हैं? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। झारखंड में मिट्टी के कितने प्रकार पाए जाते हैं? छह प्रकार पाए जाते हैं। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। कौन कौन सा प्रकार इसे भी याद रखेंगे। लाल मिट्टी पाया जाता है, उसके बाद काली मिट्टी पाई जाती है, उसके बाद लेटेराइट मिट्टी पाई जाती है। इन सभी को याद रखिएगा, हालांकि इतना डीप नहीं पूछा जा सकता है, लेकिन फिर भी याद रखेंगे। चाहिए तो पूछा गया था प्रीवियस ईयर में, छः प्रकार के मिट्टी पाया जाता है, लाल मिट्टी, काली मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी, उसके बाद रेतीली मिट्टी, ठीक है, रेतीली मिट्टी पूछा जा सकता है, उसके बाद जलोढ़ मिट्टी पाया जाता है और अभ्रक मूलक मिट्टी पाया जाता है, ठीक है। अभ्रक मिला हुआ, क्योंकि यहाँ पे अभ्रक पट्टी है, बहुत सारा अभ्रक पट्टी है, इसीलिए अभ्रक मूलक मिट्टी पाया जाता है। तो इतने सारे चीज़ों को याद रखेंगे, छः प्रकार का यहाँ पे मिट्टी पाया जाता है, ठीक है।
जैसे कि लाल मिट्टी का विस्तार किधर है, ये छोटा नागपुर का पठार तरफ मिलता है। काली मिट्टी जो है ये राजमहल की पहाड़ी तरफ मिलती है, ठीक है। उसके बाद लेटराइट जो है पलामू के क्षेत्र में या फिर रांची के क्षेत्र में भी लेटराइट मिट्टी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और ये जो रेतीली मिट्टी है ये आपको पूर्वी हजारीबाग धनबाद साइड मिलेगा। संथाल परगना में जैसे कि जलोढ़ मिट्टी मिलेगा, ठीक है। अबरक वाला जो मिट्टी है कोडरमा, मांडू, झुमरी तेलैया, ये सब गाँव में, ये सब क्षेत्र में मिलता है, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर हो जाएगा छः। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खोंड जनजाति में पाए जाने वाले नरबली प्रथा को क्या कहा जाता है? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देंगे घोटल, मुकुट, सारथी या फिर मरिया। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स का करेक्ट आंसर आप सभी अपने कॉपी में नोट करेंगे। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। खोंड जनजाति में जो प्रथा पाई जाती है नरबली, इसमें इसको क्या कहा जाता है, ये क्वेश्चन था। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, इसको कहा जाता है मरिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान रांची में विदेशी वस्तुओं की दुकानों के सामने पिकेटिंग करते समय किस स्वतंत्रता सेनानी की हत्या कर दी गई? रामवृक्ष ब्रह्मचारी, गुलाब तिवारी या फिर बुलो मंडल, रामदयाल मुंडा। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देंगे क्वेश्चन नंबर सेवन। देखिए दोस्तों, एक स्वतंत्रता सेनानी थे जिनका नाम था रामवृक्ष ब्रह्मचारी, इनकी हत्या कर दी गई थी सविनय अवज्ञा दो जो आंदोलन चल रहा था उसी के दौरान रांची में इनकी हत्या कर दी थी। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए झारखंड की एकमात्र कौन सी जनजाति जो पहाड़ों एवं जंगलों में रहना पसंद नहीं करती है और साथ ही मजदूरी करना उनकी अप, अपनी प्रतिष्ठा के खिलाफ समझती है, ऐसा कौन सा जनजाति है, ये आपको बताना है। बैगा जनजाति, बिरहोर, चेरो या फिर गोंड जनजाति। देखिए दोस्तों, मुख्यतः ऐसा होता है कि जो भी जनजातियां होती हैं जंगलों में निवास करती हैं और मजदूरी करते हैं और उन्हीं से उनका घर चलता है। लेकिन याद रखें कि चेरो जनजाति जो है ये जंगलों या फिर पहाड़ों में निवास करना पसंद नहीं करते हैं, साथ में ये मजदूरी भी नहीं करते हैं क्योंकि ये समझते हैं कि मजदूरी करना उनकी प्रतिष्ठा के खिलाफ है। इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, चेरो जनजाति, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेर किस जनजाति का दूसरा नाम है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिपीटेड क्वेश्चन है। सोरैया पहाड़िया, बिरजिया, बेगा या फिर असुर। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आप सभी देंगे। तो मलेर जनजाति सोरैया पहाड़िया को ही मलेर जनजाति के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए दोस्तों, केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान ये कहाँ पे स्थित है आपको बताना है। जादूगोड़ा में स्थित है, हटिया में स्थित है, होटवार में स्थित है या फिर जलगोड़ा में स्थित है। केंद्रीय ईंधन अनुसंधान। चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आप सभी नोट करेंगे।
तो केंद्रीय ईंधन अनुसंधान कहाँ पे स्थित है? ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जलगोड़ा में स्थित है, ऑप्शन डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। घेरे के बाहर उपन्यास के रचनाकार कौन है, ये आपको बताना है। बचन देव कुमार, द्वारिका प्रसाद, राधाकृष्ण या फिर भोगला सोरेन। घेरे के बाहर ये झारखंड का एक राइटर के द्वारा लिखा गया है। चलिए इसका करेक्ट आंसर देंगे, इनके लेखक कौन है या फिर रचनाकार कौन है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा option B Dwarika Prasad. Option B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। झारखंड में उर्वरक का प्रथम कारखाना कहाँ स्थापित किया गया है? ये भी बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, ये भी रिपीट किया जाता है। सिंदरी में, हटिया में, गोमियों में या फिर गेतलसूद में। झारखंड में पहला उर्वरक का कारखाना कहाँ स्थापित किया गया है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का करेक्ट आंसर हो जाएगा सिंदरी में। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा सिंदरी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, खरवार आंदोलन का नेतृत्व किसके द्वारा किया गया था? तिलका मांझी, भागीरथ राम, भागीरथ मांझी या फिर तिलका राम। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा भागीरथी, भागीरथ मांझी, माफ कीजिएगा, भागीरथ, भागीरथ मांझी के द्वारा खरवार आंदोलन का नेतृत्व किया गया। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, हो जाएगा। ठीक है, कब किया गया था? अठारह सौ, इसका डेट है अठारह सौ चौहत्तर में। ठीक है, अठारह सौ चौहत्तर याद रखेंगे, खरवार आंदोलन का शुरुआत हुआ था और किनके द्वारा? भागीरथ मांझी के द्वारा, ऑप्शन सी। ठीक है, मालतो भाषा किस जनजाति से संबंधित है ये आपको बताना है। माल पहाड़िया, असुर, वेगा या फिर गोंड जनजाति। ठीक है, मालतो भाषा किस जनजाति से संबंधित है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, तो जैसे नाम से ही पता चल रहा है मालतो जो भाषा है ये माल पहाड़ियों के द्वारा बोला जाता है। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, पहले बोला जाता था, अभी बहुत कम यूज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस काल में लावा निस्सरण से राजमहल पहाड़ी का निर्माण हुआ है? कैम्ब्रियन, प्री कैम्ब्रियन, जुरासिक काल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ऐसा माना जाता है कि जुरासिक काल में लावा निस्सरण से राजमहल की जो पहाड़ियां हैं उनका निर्माण हुआ है। ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, heavy engineering corporation H E C उद्योग किस देश के सहयोग से स्थापित हुआ है? यह भी रिपीटेड क्वेश्चन है। रूस, कनाडा, जर्मनी या फिर ब्रिटेन। तो heavy engineering corporation H E C किनके सहयोग से यहाँ पे स्थापित किया गया है? तो रसिया के सहयोग से। ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। झारखंड की तांबा उत्पादन खान कहाँ स्थापित की गई है? घाटशिला में, बरही में, गेतलसूद में या फिर गोमियो में। चलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देंगे। झारखंड की तांबा उत्पादन खान कहाँ स्थापित की गई है?
तो याद रखेंगे झारखंड की तांबा उत्पादन खान कहाँ स्थापित की गई है? ऑप्शन ए घाटशिला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए। ठीक है, अब चलिए आगे चलते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18, किनन स्टेडियम कहाँ स्थित है? रांची, बोकारो, जमशेदपुर या फिर हजारीबाग? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देंगे। ये भी बहुत बार बहुत एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, किनन स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जमशेदपुर में स्थित है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए दोस्तों, पलामू क्षेत्र के किस चेरो राजा को 1528 ईस्वी में चंदेरी के युद्ध में हार का सामना करना पड़ा था? मेदिनी राय, गोपाल राय, तेजस राय या फिर कुणाल राय? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आप सभी अपने कॉपी में नोट करेंगे। क्वेश्चन नंबर 19, देखिए दोस्तों, मेदिनी राय जो थे ये पलामू क्षेत्र के एक चेरो राजा थे, लेकिन इनको 1528 ईस्वी में चंदेरी के युद्ध में हार का सामना करना पड़ा था। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा option A, Medini Rai. Next question है, झारखंड के कितने प्रतिशत भूभाग पर छोटा नागपुर पठार विस्तृत है? ये बताना है आपको। 55.16, 49.22, 47.38 या फिर 34.68। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर देंगे, झारखंड के कितने प्रतिशत भूभाग पर छोटा नागपुर पठार विस्तृत है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 47.38। ठीक है, ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में मोस्ट इंपॉर्टेंट 20 क्वेश्चंस को देख लिया, जो कि, अ, मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन थे। इसी प्रकार के आगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। आज की इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर दे। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो इसे ज़रूर लाइक कर दे। आज की इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं।